जय माता दी। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आज हम बात करेंगे उन पांच चीज़ों की जो हमें अपने घर से किसी को नहीं देनी चाहिए। तो आइए जानते हैं वो पांच कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिसे हमें डायरेक्ट किसी के हाथ में नहीं देना चाहिए। तो आइए जानते हैं। सबसे पहले तो आप मिर्च को ले लीजिए। मिर्च लाल हो या हरी हो, किसी के हाथ में डायरेक्ट नहीं देना चाहिए। हरी मिर्च बुध ग्रह से संबंधित है एवं लाल मिर्च मंगल ग्रह से, इसलिए हमें किसी को हाथ में नहीं देना चाहिए। दूसरी चीज़ है नमक। नमक शुक्र और चंद्रमा ग्रह का कारक है। जब भी हम किसी को नमक दें तो किसी के हाथ में न दें, किसी बर्तन में रख कर ही दें। अगर हम हाथ में देते हैं तो उनसे संबंध हमारा खराब हो जाता है, इसलिए हमें हाथ में नहीं देना चाहिए। नमक का पैकेट को भी हाथ में नहीं देना चाहिए, कहीं पर रख दो परंतु हाथ में ना दो। तीसरी चीज़ है चाकू, कैंची एवं सुई। चाकू, कैंची, सुई शनि एवं राहु ग्रह से संबंधित है, इसलिए जब भी हम किसी को दें तो डायरेक्ट हाथ में ना दें, कहीं पर रख दें या कटोरी, प्लेट कहीं भी रख दें। चाकू, कैंची, कैंची हम देते हैं अगर किसी चीज़ का उद्घाटन करते हैं तो उसमें रिबन काटने के लिए कैंची दिया जाता है, तो उसे डायरेक्ट हाथ में ना दें, किसी प्लेट में, किसी ट्रे में कहीं भी रख दें, परंतु हाथ में ना दें। चौथा चीज़ है किताब, पेन, कॉपी। किताब, पेन, कॉपी गुरु ग्रह से संबंधित है, इसलिए हमें किसी के डायरेक्ट हाथ में नहीं देनी चाहिए। अगर हम अपनी पेन को किसी को देते हैं तो हमारा गुरु ग्रह कमज़ोर होता है, उससे में पढ़ाई लिखाई में मन नहीं होता, इसलिए हमें कभी भी अपनी पेन किसी के हाथ में नहीं देना चाहिए। अगर देना ही है तो कहीं पर आप रख दें या उसका ढक्कन अपने जेब में लगा कर ही रखें। पांचवा चीज़ है फूल। फूल जब भी हम किसी को दें तो कहीं पे रख दें, डायरेक्ट हाथ में ना दें। ऐसा माना जाता है कि हाथ में देने से बोल लोग बोलते हैं कि उसमें चढ़ गया, तो चढ़ा हुआ हुआ फूल हम भगवान को अर्पित नहीं कर सकते। जब भी हमारे घर में कोई पूजा वगैरह होता है तो पुष्पांजलि के लिए फूल दिया जाता है, तो अक्सर हम हाथ में ही फूल और चावल देते हैं पुष्पांजलि के लिए, परंतु ऐसा कदापि न करें। जब भी हम फूल वगैरह रखें किसी बर्तन में, डोलची में या किसी वनस्पति के पत्ते में ही रख दें, परंतु हाथ में ना दें। जिसको चढ़ाना है वो खुद अपना लेकर चढ़ाएगा। तो दोस्तों, ये रही पांच चीज़ें जिसे हमें किसी को हाथ में डायरेक्ट नहीं देना चाहिए। ऐसे ज्ञानवर्धक बातों के लिए आप हमसे जुड़े रहें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। जय माता दी।